सुनिए सुनिए सुनिए, क्या आप घर वालों के तानों से परेशान हैं? क्या आप जिंदगी के कांडों से हैरान हैं? क्या आप खुद को यूजलेस समझते हैं?
ये समस्या है।
अगर इन तीनों सवालों का जवाब आपने हाँ में दिया है तो cricmind की ये वीडियो आपके लिए ही है। इस वीडियो से आपको थोड़ा रिलैक्स मिलेगा और पेशेंस रखने की मोटिवेशन, क्योंकि हम आपको एक ऐसे क्रिकेटर से मिलवाने वाले हैं जो इंटरनेशनल लेवल पर यूजलेस हैं, लेकिन जिंदगी उन पर इस कदर मेहरबान है कि दुनिया की बेस्ट टीम मैनेजमेंट भी उनके फेलियर्स को इग्नोर कर रही है और कोई सख्त फैसला नहीं ले पा रही है, बस खिलाए जा रही है और इज्जत का फालूदा करवाए जा रही है। अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि हम south africa के टी ट्वेंटी टीम के कैप्टन temba bavuma की बात कर रहे हैं, जिन्हें south africa ने सिर्फ कप्तानी और फील्डिंग के लिए रखा है,
अच्छा।
क्योंकि बैटिंग में तो Bavuma ने कई हफ्तों से रन ही नहीं बनाए हैं। दुनिया ने Bavuma का बैट जब आखिरी बार चलते देखा था तब क्वीन एलिजाबेथ दुनिया में थी, ट्विटर एलन मस्क से दूर था और पाकिस्तान cricket टीम चैंपियन बनने के झूठे सपने सजो रही थी।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
फिर भी वो अभी तक मजबूत south africa में टिके हुए हैं, वो भी तब जब उनसे बेहतर खिलाड़ी बाहर बैठे हुए हैं। ऐसे में ये सवाल मन में आता है कि Bavuma की किस्मत में कौन से हीरे मोती जड़े हैं जो इन्हें इतने मौके मिल रहे हैं, और Bavuma इतने बुरे टी ट्वेंटी बैटर होते हुए भी कप्तान कैसे बने। तो चलिए इन सभी सवालों के जवाब ढूंढते हैं cricmind की नई series T twenty world cup special के एक और खास एपिसोड में। तो दोस्तों, Bavuma पर ये जो रंग बिरंगे कमेंट्स हो रहे हैं, इनकी वजहों पर आने से पहले हमें ये जानना चाहिए कि Bavuma south africa के लिए इक्यावन टेस्ट, बीस वनडे और सिर्फ तीस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल खेलने वाले प्लेयर हैं, जिन्होंने इंटरनेशनल cricket में दो हज़ार चौदह में डेब्यू के बाद से लेकर अभी तक तीन हजार नौ सौ ग्यारह रन बनाए हैं। सीधे सीधे कहें तो ठीक ठाक इंटरनेशनल एक्सपीरियंस और रनों का बैकअप है Bavuma के पास। हालांकि Bavuma को कम टैलेंट के बावजूद इतने मौके मिलने की काफी हद तक जिम्मेदारी south africa cricket में चल रही ब्लैक प्लेयर्स के कोटे और डाउनफॉल की भी है, क्योंकि दो हज़ार पंद्रह के बाद से पिछले कुछ साल तक south africa cricket में जो उथल पुथल रही उसमें सिर्फ Bavuma ही एकमात्र प्लेयर थे जिन्होंने देश के लिए खेलने को इंपॉर्टेंस दी। इसलिए जब पिछले साल डिकॉक और फाफ डु प्लेसिस के एकदम से टेस्ट से संन्यास लेने के बाद साउथ अफ्रीकी सिलेक्टर्स के पास ज्यादा ऑप्शन नहीं बचे तो उन्होंने एल्गर से पहले Bavuma को ट्राई किया था। Bavuma उस दौरान ठीक-ठाक कप्तान भी साबित हुए थे, इसलिए सिलेक्टर्स ने इस साल भी उन्हें t20 world cup जैसे बड़े टूर्नामेंट के लिए कप्तानी की जिम्मेदारी दी। मगर Bavuma t20 world cup में अपनी हंसी उड़वाने के सिवा कोई दूसरा काम नहीं कर पा रहे हैं। यही आपके मन में यह सवाल भी आ रहा होगा कि Bavuma अपनी जिम्मेदारी ठीक से क्यों नहीं निभा पा रहे हैं। तो दोस्तों, इस सवाल का जवाब है लिमिटेशंस। हर प्लेयर की अपनी एक लिमिट होती है। Bavuma छोटे कद के क्लासिकल प्लेयर हैं, उनसे बड़े शॉट्स की उम्मीद करना बेईमानी है, जबकि पिछले कुछ दिनों से तो उनके बैट ने क्लासिकल शॉट भी लगाना बंद कर दिए हैं, जिसका सबूत है पिछले दस टी ट्वेंटी मैचों में उनके बैट से निकले सिर्फ अड़सठ रन, जिनमें उनके पैंतीस रनों की एक पारी को छोड़ दें तो उनका एक भी स्कोर दस से ज्यादा का नहीं है और दो बार तो जीरो पर भी आउट हुए हैं। इतना ही नहीं, उनकी ऑल टाइम टी ट्वेंटी average बाईस दशमलव सात छह है और स्ट्राइक रेट भी सिर्फ एक सौ पंद्रह दशमलव चार दो है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की पिचें और south africa टीम का लेवल देखते हुए बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहे हैं, क्योंकि Bavuma के जबरदस्ती टीम में रहने के चलते रजा हेंड्रिक्स और हेनरिक क्लासन को बाहर बैठना पड़ रहा है। खासकर रजा हेंड्रिक्स तो इस वक्त फॉर्म में भी हैं। उन्होंने पिछले पांच टी ट्वेंटी मैचों में दो सौ छियानवे रन बनाए हैं और पांच में से चार मैचों में हाफ सेंचुरी भी लगाई है, जबकि इस दौरान उनका सबसे कम स्कोर सिर्फ बयालीस रन है। हेंड्रिक्स से Bavuma के स्टेटस कंपेयर करने पर साफ पता चलता है कि Bavuma अगर कप्तान नहीं होते तो कब के रिप्लेस कर दिए जाते, क्योंकि इनके आउट होने का ढंग भी हर बार काफी अतरंगा होता है। कभी उन्हें बॉल का बाउंस समझ में नहीं आता तो कभी स्पीड, और कभी-कभी तो वो पहले गेंद से ही उल्टे सीधे शॉट्स खेलने लगते हैं। सीधे सीधे कहें तो Bavuma का टी ट्वेंटी करियर बस आखिरी सांसें ले रहा है, वो भी तब तक जब तक वो कप्तान है। वैसे दोस्तों, जितना हमने Bavuma को कप्तानी करते हुए देखा है उसमें हमें Bavuma में इतना तो कुछ खास कैप्टनसी एलिमेंट देखने को नहीं मिला, बल्कि कभी-कभी तो एक साधारण कप्तान लगते हैं जो सिर्फ कोच से डिस्कशन के बाद डिसीजन लेता है, क्योंकि हमने उन्हें कोई बोल्ड मूव लेते हुए नहीं देखा है, जिसका सबूत इंडिया के सामने हुई वनडे सीरीज के पहले मैच में ही मिल गया था। तब उन्होंने उस रोज फ्लॉप चल रहे तबरेज शम्सी को छुपाने के बजाय संजू सैमसन के हाथों रसवा होने के लिए खुला छोड़ दिया था। बाकी Bavuma के यूजलेस होने का इससे बड़ा सबूत और क्या होगा कि उनके घरेलू टी ट्वेंटी लीग तक में इस साल उन्हें किसी फ्रेंचाइज ने इंटरेस्ट नहीं दिखाया। कई बार पूछे जाने पर भी हर फ्रेंचाइज का जवाब ना था और ऐसा लग रहा था वो कह रहे हों कि Bavuma बस south Africa टीम के लिए टी ट्वेंटी cricket खेल सकता है, हमें इतने स्टैंडर्ड वाले प्लेयर की जरूरत नहीं है। खैर, Bavuma पर ज्यादा टॉन्ट नहीं कसते हैं, कहीं वो अगले मैच में रनों की झड़ी लगाकर हमारा मुंह न बंद कर दे। cricmind फिर भी आपके लिए इस तरह के इंटरेस्टिंग कंटेंट लाता रहेगा। बाकी आप कमेंट बॉक्स में अपनी डिमांड भी जरूर बताएं। अब हम कल मिलेंगे हाईलाइट्स फ्रॉम लास्ट नाइट के अगले एपिसोड में। तब तक आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।